चलिए आज फिर कोई नई बात शुरू करते हैं। <clears throat> तो अभी अभी रिजल्ट्स आए हैं, तो आज कल हमने सफल वाले लोगों के लिए बात की थी, आज थोड़ा असफल लोगों के लिए भी थोड़ी और बात कर लेते हैं। और जो खास करके अभी मेंस देंगे उसमें असफलता प्राप्त न हो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यानी उसमें सफलता के लिए क्या करना है, और पहले जो असफलता मिली है उसमें क्या चीज ध्यान रखनी है, ये बहुत जरूरी है। क्योंकि हम जो पढ़ाई कर रहे हैं तो कुछ प्राप्त करने के लिए कर रहे हैं, और अगर प्राप्त नहीं हुआ तो फिर दिक्कत आएगी, हर तरह की दिक्कत है। तो कहाँ हम गलती कर रहे हैं? देखिए, गलती और अपराध दो चीजों को समझना जरूरी है। अपराध किसे कहते हैं और गलती किसे कहते हैं। गलती और अपराध में अंतर समझना चाहिए। जिसको परिणाम पता है और उसके बावजूद वो वही काम करता है, परिणाम पता होने के बाद भी उसी काम को दोहराता है। ये थोड़ा सा फिलोसॉफिकल ऐसे भी हो जाएगा आज। फिलोसॉफिकल ऐसे आते हैं, एक ऐसे निबंध ऐसा भी आता है जिसमें आपको थोड़ा सा फिलोसॉफिकल होना पड़ता है, दार्शनिक निबंध होते हैं, अच्छे मार्क्स आते हैं अगर आप अच्छा लिखना जानते हैं तो अच्छे मार्क्स आते हैं। फैक्चुअल कम होता है, कंसेप्चुअल ज्यादा होता है। तो वहां आपको ये चीज समझ में आएगी कि हम क्यों बता रहे हैं। जब आपको परिणाम पता है कि परिणाम यही आने वाला है, उसके बावजूद आप उस काम को करते हैं तो वो अपराध होता है, क्योंकि आपको पता है परिणाम, उसको गलती नहीं कहा जा सकता। गलती तब कहते हैं हम जब हमें परिणाम पता नहीं। कई बार हमको आंशिक परिणाम पता होता है, लेकिन बाय लक हम उस परिणाम से बच जाते हैं। जैसे हमारे एक हाथ में मोबाइल है और वो हमने कान से दबाया हुआ है, एक हाथ में हमारे पास थाली है, फोन को कान से दबाया हुआ है, एक हाथ में थाली है, एक में अचार की बरनी है, एक इस तरफ अचार की बरनी रखी हुई है, और हम एक चम्मच से उसमें से अचार निकाल करके थाली में डालने की कोशिश कर रहे हैं और फोन को भी कान से दबाए हुए हैं।
अब फोन को जब हमने कान से दबाया हुआ है तो हमारा थोड़ा सा ध्यान तो उधर भी रहेगा, और चूंकि हम बात करते हुए जा रहे हैं तो हमारा दिमाग उधर भी लगा हुआ है। अगर वहां से चौंकाने वाली बात हुई, उधर से कोई ऐसी बात की किसी ने जिससे आप चौंक सकते हैं, तो हो सकता है फोन गिरेगा, हो सकता है अचार की चम्मच गिरेगी, हो सकता है थाली लुढ़क जाए, क्योंकि, और हो सकता है इन तीनों में से कुछ भी ना हो। आप फोन को भी बचा लें, चम्मच को भी बचा लें और थाली को भी बचा लें। ये तीनों चीजें हो सकती हैं। तो इसे हम गलती कहेंगे क्या? नहीं, हम गलती तो कर रहे थे, लेकिन संयोगवश कोइंसिडेंटली हमको सफलता प्राप्त हो गई। यही होता है प्रीलिम्स में। कई बार कई बच्चे इस प्रकार से प्रीलिम्स को क्रॉस कर लेते हैं, इसलिए उनका नेक्स्ट टाइम प्रीलिम्स नहीं निकलता फिर, क्योंकि पिछली बार किस वजह से हुआ था? आंशिक गलती से परिणाम ज्ञात होते हुए भी आपने 3-4 तरह की गलतियों को दोहराया, लेकिन आपका सिलेक्शन हो गया। अब आप ठीक यही गलतियां अगली बार दोहराते हैं क्योंकि आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि आप सिलेक्ट हो जाएंगे। अगली बार ये परिस्थितियां नहीं होती, बल्कि कुछ उस दिन आपके हाथ गीले हैं, थाली गीली है, मोबाइल का कवर बदल गया है, बहुत सारी चीजें ऐसी हो सकती है। मोबाइल थोड़ा स्लिम है, पहले मोबाइल मोटा था, वो कान के नीचे दबाया जा सकता था, अब थोड़ा स्लिम वाला है, वो फिसल जाता है। बहुत कुछ हो सकता है। वो गर्मी के दिन थे, ये ठंड के दिन है, बहुत बदलाव आते हैं। इस वजह से अगला प्रीलिम्स रह जाता है कई लोग। एक बार सफलता प्राप्त कर लेने के बाद अगली बार क्यों नहीं कर पाते हैं, उसका कारण समझ में आया होगा। ये आंशिक गलती कही जा सकती है, लेकिन इसमें भी परिणाम तो आपको पता है, लेकिन चूंकि परिणाम पहले सफलता के रूप में मिला था इसलिए आप उससे उत्साहित हैं। तो ऐसे लोगों के लिए मैंने ये उदाहरण बनाया है कि आपको ये कुल मिलाकर के जब आपको पता है कि एक हाथ से ऐसे टेढ़ा पकड़ने से चम्मच के गिरने की संभावना बहुत ज्यादा है, तो वैसे पकड़ना ही नहीं है। आपको मालूम है कि आप अपनी बाइक में से, स्कूटी में से किताब भी निकाल रहे हैं, फोन भी निकाल रहे हैं, तो जब तक सबसे पहले आपको फोन निकाल करके अपनी जेब में रखना है, फिर बुक निकालनी है, फिर स्कूटी का ताला लगाना है। तीनों चीजें एक साथ करेंगे तो उसमें किसी न किसी एक के गिरने की, और पास में यदि नाली है तो चाबी नाली में गिर गई, उस पर जाली लगी हुई है तो अब नगर निगम वालों को बुलवाओ।
फालतू का अनावश्यक काम हो गया। तो जो आप गलती करते हैं उसमें कई बार आपको परिणाम पता नहीं है, उसको हम गलती कहते हैं। लेकिन आपको संभावना तो पता है ना कि ऐसा हो सकता है और ऐसा होता रहता है, ऐसा आप ही के साथ हुआ है और ऐसा कई लोगों के साथ होता है। जब आपको ये सब चीजें पता हो तो आपको परफेक्शन लाना पड़ेगा, आपको अपनी जिंदगी को व्यवस्थित बनाना पड़ेगा, आपको आदत। और फिर दूसरी एक गलती होती है जो स्वभाव में आ जाती है। मालूम है कि ये चीज नहीं करनी है। कई लोगों को चाय पीने से तकलीफ होती है, एसिडिटी होती है, पेट दर्द होता है, कई तरह की प्रॉब्लम होती है। उसके बावजूद भी स्वाद के कारण, आदतों के कारण, स्वभाव के कारण, इच्छाओं के कारण कंट्रोल ही नहीं कर पाते। परिणाम पता है, मालूम है प्राण नहीं जाएंगे एकदम से, लेकिन तकलीफ होगी, फिर भी पी जाते हैं। फिर दिन भर परेशान होते रहते हैं, बोलते हैं आज सुबह नहीं पीता तो अच्छा होता, आज सुबह ये नहीं खाते तो अच्छा होता, इससे मुझे तकलीफ होती है और मैं ये खा गया। ये जो मैं आप सामान्य उदाहरणों से बता रहा हूं, ये आपकी CivilServices की तैयारी में लागू होते हैं। यही आपकी असफलता के कारण है और कुछ भी नहीं है। और मुझे लगता है कि CivilServices की यदि आप तैयारी कर रहे हैं और ऐसी गलतियां करते हैं तो ये गलतियां नहीं है बल्कि ये अपराध हैं, क्योंकि इनके परिणाम आपको पता है। तो जो लोग असफल हुए हैं वो क्यों हुए हैं, वो इस वजह से हुआ। अगर कोई व्यक्ति अभी ग्रेजुएशन कर रहा है या अभी अभी ग्रेजुएशन करके आया है और उसने CivilServices की तैयारी कभी नहीं की, कोई टेस्ट वो देता है तो उसका 30-40 ठीक होता है, 100 में से 30-40 क्वेश्चन से ज्यादा ठीक नहीं होते, क्योंकि वो अंदाज से देता है और अंदाज से देते वक्त इससे ज्यादा क्वेश्चन उसके ठीक होते नहीं है। तो ऐसे व्यक्ति को तो सफलता की उम्मीद ही नहीं है, तो वो तो अचानक से सफल भी नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसा कोई पेपर नहीं आएगा कि अचानक से 60 हो जाएंगे। तो ऐसे व्यक्ति को तो उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए, ना तो उसकी गलती है ना अपराध है, उसका तो प्रयास ही नहीं है। उसको तो इनोसेंट भी इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि उसने परीक्षा ही क्यों दी, फॉर्म ही क्यों डाला। ऐसे व्यक्ति को तो फॉर्म भी नहीं डालना चाहिए क्योंकि कोई मतलब ही नहीं है उसका। अनुभव लेना है तो हमारे यहाँ टेस्ट दे दो, एग्जाम का फीस खराब करना और एग्जाम में जाके बैठने की क्या आवश्यकता है। ऐसे व्यक्ति से तो कोई उम्मीद नहीं की जा सकती, उसके लिए ना हम अपराध कहेंगे ना कहेंगे, बल्कि उसको कहेंगे कि उसने अभी प्रयास ही नहीं किया, उसने सफल होने की कोशिश ही नहीं की। लेकिन जो व्यक्ति 50 तक पहुंचता है, 60 तक पहुंचता है, वो कैसे फेल हो जाता है? वो तो फेल होना ही नहीं चाहिए। वहां जाकर के ये सिद्धांत लागू होते हैं जो मैंने अभी आपको बताया।
और ये काम जब सरकारें करती है तो मंशा समझ में आ जाती है। तो कई तरह की चीजें होती है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, कई लोग इंटेंशनली करते हैं। जैसे कई लोग गलती करते हैं ना सिनेमा में, तो जानबूझ करके सिनेमा में इस तरह की चीजें छोड़ते हैं, चूक छोड़ते हैं जिससे बवाल हो, और बवाल होगा तो क्या होगा, फिल्म हिट हो जाएगी, ज्यादा से ज्यादा लोग देखेंगे। कई लोग इंटेंशनली गलती करते हैं जिससे वो बवाल चाहते हैं। पॉलिटिकल पार्टी ऐसा क्यों करती है? जिससे उनको राजनीतिक फायदा होता है। जानबूझ करके जबान फिसल गई, कुछ ऐसी बात बोल दी कि उस पर बवाल हो गया, बाद में एक वर्ग ने उनको बहुत ज्यादा वोट देना शुरू कर दिया क्योंकि उसको वो बात बहुत पसंद आई, और ऐसे वो बोलना नहीं चाहते थे, वहां ये सिद्ध कर दिया कि हमने अनोइंगली जो है ये बोल दिया है। तो ये जो चीजें होती हैं, तो ऐसा कौन CivilServices के फील्ड में ऐसा भी कोई करता होगा कि वो बवाल करने के लिए या जानबूझ करके असफल होने के लिए ऐसा करता हो? ऐसे कुछ लोग हो सकते हैं जो घर वालों को बेवकूफ बना रहे हों, मित्रों को बेवकूफ बना रहे हों। कई बच्चों में, छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं, खास करके स्कूल कॉलेज के जो होते हैं, उनमें इस प्रकार की फितरत होती है कि स्टूडेंट्स में सब में मेरी चर्चा हो, मेरे दोस्तों को ये पता चले कि मैं परीक्षा दे रहा हूँ। तो इस प्रकार की हरकतें वो भी करते हैं। तो ऐसे बच्चों का भी एक समूह होता है, वो भी जीवन में कुछ नहीं पाते, उनका जीवन भी ऐसे ही कोरा का कोरा ही रह जाता है, खाली रहता है, कोई मतलब नहीं रहता उसकी जिंदगी का। वो ऐसे ही इंप्रेशन झाड़ने के लिए एक दूसरे को बताते रहते हैं कि मैं ये कर रहा हूँ, मुझसे ऐसा हुआ है और ये हुआ है, वो हुआ है। कुछ ऐसे बच्चे तैयारी करते हैं, कुछ परसेंटेज ये भी होता है। लेकिन जो जीवन मरण का प्रश्न बना करके परिवार वालों की अपेक्षाओं पे खरा उतरने के लिए, समाज की अपेक्षाओं पे खरा उतरने के लिए, स्वयं को सिद्ध करने के लिए अगर CivilServices की तैयारी करना चाहते हैं, MPPSC UPSC कुछ देना चाहते हैं, तो फिर उनके लिए जो हमारे निर्देश हैं वो ये हैं कि अपने आप को इस भंवर से बाहर निकालें। जानबूझ करके होने वाली जो इंटेंशनली जो चीज है वो तो बिल्कुल आपको करनी नहीं है किसी भी कीमत पे। एक चीज जिसके परिणाम पता है ऐसा भी कोई काम नहीं करना है। अब रही बात सिलेक्शन की, तो मैंने आपको बताया 60 प्रश्नों का टारगेट है। 60 प्रश्न जो ठीक कर लेगा UPSC में वो सेलेक्ट हो जाएगा। MPPSC में 70 का टारगेट था, 72, 73, 74 का टारगेट था, 73 हाईएस्ट था, तो ज्यादा नहीं है। MPPSC का पेपर भी सरल होता है, UPSC का तो पेपर पढ़ने के लिए 2 घंटे कम पड़ जाते हैं, लेकिन MPPSC का तो 1 घंटे में हो जाता है, 1 घंटे फालतू बैठा रहता है आदमी। तो दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। उसमें ऐसे मल्टीपल चॉइस और वो नहीं आते।
तो फिर क्या करना होगा, ये चीजें दोहराने से बचना होगा। और कई लोग इन चीजों को दोहराते हैं, मुझे लगता है गलतियां दोहराई नहीं जाती। पहली बार गलती कही जा सकती है, दूसरी बार उसको अपराध कहें। दूसरी बार यदि वो हो रहा है तो वो क्राइम है, पहली बार में हो सकता है गलती हो। तो मुझे लगता है गलती और अपराध का अंतर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और गलतियों के प्रकार भी समझ में आ गए। और इन सब के बीच में एक चीज होती है, वो होता है गाइडेंस। कई बार आपसे गलती इस वजह से होती है क्योंकि आपके पास गाइडेंस नहीं है। और एक बार यदि कोई गाइड कर दे और उसके बावजूद आप उस काम को ना करो तो फिर वो अपराध हो जाता है। गलती इस वजह से हुई थी क्योंकि गाइडेंस नहीं था। गाइडेंस है और उसके बावजूद आप रिपीट कर रहे हो, रिपीटेशन हो रहा है, इसका मतलब है कि अब वो गलती नहीं है, अब वो अपराध है। तो आपके साथ तो हमारा गाइडेंस जुड़ा हुआ है, तो मुझे नहीं लगता कि आप गलती करेंगे। अब आपसे अगर कुछ होगा तो वो अपराध होगा। तीन बाधाएं हैं इसमें जिनसे गलतियां अपराध बन जाती हैं। तीन बाधाएं, उन तीन बाधाओं की चर्चा कर लेते हैं। मेंस वालों के लिए भी है, प्रीलिम्स वालों के लिए। वो तीन बाधाओं में सबसे पहली बाधा है शारीरिक अक्षमता। आप पूरी तरह से कैपेबल नहीं है शरीर से, शरीर आपका साथ नहीं दे रहा है। एक मानसिक वाली बाधा है, mental problem, physical problem and mental problem. और तीसरी है रिसोर्सेज की कमी। कोई ऑनलाइन क्लास कर रहा है तो उसके पास लैपटॉप नहीं है, मोबाइल की छोटी स्क्रीन पे उसको पढ़ना पड़ रहा है, या फिर उसको पढ़ने के लिए जो एक कमरा होना चाहिए अलग से, वो नहीं है। सामूहिक परिवार है, बड़ा परिवार है, उसमें छोटे बच्चे भी हैं, उधम कर रहे हैं, आवाज आ रही है, डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो रिसोर्सेज। तो इन तीन बाधाओं को दूर किया जा सकता है। ये भी असफलता का कारण बनती है, जिसमें आपकी गलती नहीं होती, ना ही आपका अपराध होता है। शरीर हमको भगवान ने दिया है, प्रकृति ने दिया है, जैसा दिया है, उसमें यदि कोई प्रॉब्लम है तो उसको इलाज के माध्यम से प्रॉपर दूर कर सकते हैं। मेंटल यदि प्रॉब्लम है कुछ, तो मैंने आपको बताया ड्राई फ्रूट खा करके या कैसे भी करके ब्रेन टॉनिक पी करके मेंटली स्ट्रांग हुआ जा सकता है या मानसिक रूप से ताकतवर बना जा सकता है।
साइकोलॉजिकल वाली प्रॉब्लम आ रही है मेंटल में, तो सलाह ली जा सकती है, तनाव को दूर किया जा सकता है। तनाव प्रबंधन होता है, क्योंकि कई बार आप अनावश्यक तनाव लेते हैं, जीवन तो गुजर ही जाता है। मान लिया जाए किसी व्यक्ति को से घर वालों को बहुत शिकायत है और व्यक्ति भी परेशान है और घर वाले भी परेशान, लेकिन मान लिया जाए वो व्यक्ति उस दिन मर जाए तो शाम को तो घर वाले यही कहेंगे ना सब कि ठीक ही था भाई, इतना बुरा भी नहीं था। किसी ने सुसाइड कर लिया, उसके बाद सब लोग यही बोलते हैं मरने की क्या जरूरत थी, जबकि उससे पहले ये भी बोल देते तुम मरी क्यों नहीं जाते। <laughs> लेकिन सुसाइड होने के बाद तो वो यही बोलते हैं कि ये बच जाता तो ही ठीक रहता। तो ये तो हमने अनावश्यक ही अब आत्मघाती कदम उठा लिया। बाद में यदि कोई मुर्दा सुन रहा होता ऊपर जाके, मतलब ये सब फालतू था, तो वो तो पछताएगा, मतलब ये तो देखो कितना प्रेम जता रहे हैं सब। तो ये सब चीजें तो वाकई में क्षणिक होती हैं और इन सब चीजों का कोई मतलब नहीं होता। तो न तो मरना सॉल्यूशन है, न पलायन सॉल्यूशन है, ठीक किया जा सकता है। तनाव जो होता है वो टेम्परेरी होता है, ध्यान रखिए, अस्थायी होता है और उसका प्रबंधन किया जा सकता है, मैनेजमेंट किया जा सकता है। एंगर मैनेजमेंट होता है, तनाव का भी प्रबंधन होता है, गुस्से का भी प्रबंधन किया जा सकता है। गुस्सा भी हानिकारक है, तो आप एंगर का भी मैनेजमेंट करें और टेंशन का भी करें, दोनों का करें, और इसे पार पाया जा सकता है। साइकोलॉजिकल, मेंटल, इस प्रकार की प्रॉब्लम्स, ये कोई समस्या नहीं है। रिसोर्सेज की समस्या आर्थिक स्थिति पर भी निर्भर करती है और परिवार वालों की मंशा पर भी निर्भर करती है। कई लोग आर्थिक रूप से कमजोर नहीं है। कई लोगों को आपने देखा होगा कि उनके पास एक ही साधन था और उन्होंने वही बेच करके उसको बच्चे को पढ़ा दिया और वो बहुत बड़ा आदमी बन गया। सक्सेस स्टोरीज में आप लोग पढ़ते होंगे कि किसी का ऑटो चालक के पास एक ही ऑटो था और उसी से वो कमा के खाता था और उसने अपना ऑटो बेच दिया और बच्चे को पढ़ाया और वो सक्सेस हो गया। इस हद तक भी चले जाते हैं। किसी के पास बहुत ज्यादा बहुत कुछ होता है, उसके बावजूद वो अभाव में जीता है। मैंने 200 एकड़ जमीन वालों को भी बच्चे को साइकिल लेते हुए नहीं देखा। जमीन 200 एकड़, उसके पास इस बार प्रॉफिट हुआ तो 20 एकड़ और खरीद लेता है, लेकिन बच्चे को साइकिल ला के नहीं देता कि तुम स्कूल चले जाओ इस पर बैठ के। वो स्ट्रगल ही करता रहता है बच्चे। ऐसे लोग भी होते हैं क्योंकि उनका स्वभाव ही नहीं होता है इस प्रकार से खर्च करना कि उसमें एमेनिटीज के ऊपर और इसके ऊपर खर्च किया जाए।
उनका रहता है कि कैसे भी करके संपत्ति बढ़ाई जाए, संग्रह किया जाए, इकट्ठा किया जाए, बैंक बैलेंस बढ़ाया जाए, इस प्रकार की प्रवृत्ति होता है। तो प्रवृत्तिगत है, कुछ रिसोर्सेज जो हैं वो प्रवृत्तिगत है, उसमें आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आप संघर्ष भी नहीं कर पाएंगे। तो ये सब समस्याएं हमने आपको बताई। अब इसमें आप देख सकते हैं कि कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, किस जगह पे प्रॉब्लम। जिनके माता पिता उदार हैं, खर्च कर रहे हैं, फीस जमा कर रहे हैं, नोट्स खरीद रहे हैं, बुक्स खरीद रहे हैं, रिसोर्सेज पर्याप्त दे रहे हैं, शरीर आपको भगवान ने समर्थ दिया हुआ है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेंटली आप ठीक हैं, आप पागल नहीं हैं, आपका बार बार दिमाग खराब नहीं होता, आपको मिर्गी के दौरे नहीं आते हैं, आप हर कहीं गिर नहीं पड़ते, आपको चक्कर नहीं आते। ऐसा नहीं कि आज वहां गिर गए थे लोग उठा के ला रहे हैं, आज वहां गिर गए थे फिर किसी दिन आपको उठाने जा रहे हैं, ऐसी स्थितियां नहीं है। बहुत मोटा चश्मा नहीं लगता, या 4 घंटा पढ़ने के बाद आंसू आने लगते हैं, आंखें काम नहीं करती, अंधेरा छा जाता है, ऐसी स्थितियां यदि आपकी नहीं है तो इसका मतलब नितांतता जो गड़बड़ है वो आप ही की तरफ से। गाइडेंस आपके पास है, नोट्स में हम बताते हैं आपको कि ये देखो, ये पेज नंबर यहां से ये क्वेश्चन आया है, इस पेज नंबर से ये प्रश्न आया है, तो आपको UPSC में 70 क्वेश्चंस काउंट करा सकते हैं हम लोग। करवाए थे ना काउंट, आपको क्वेश्चंस काउंट करा रहे थे आपको, ये क्वेश्चन देखो कहां से आ रहा है, दिखाए थे। तो प्रश्न आपको हम निकाल निकाल के दे रहे हैं वहीं से, जो मैटर आपको पहले से दिया हुआ है, हमने अपने पास से जो मैटर है उसमें से नहीं निकाल के बता रहे, आपको जो हमने दे रखा है एक साल से आपके पास पड़ा हुआ है, धूल खा रहा है, उसमें से हम बता रहे हैं कि इस पेज नंबर से ये प्रश्न आया हुआ है। इसका मतलब आपने ईमानदारी से अगर उसको अंडरलाइन करके पढ़ा होता तो परीक्षा में आप हल कर पाते। तो गड़बड़ का दो तीन तरह के, परीक्षा एक लंबा सफर है, बल्कि है, बहुत मैटर है, बहुत पढ़ने को बहुत कुछ है, डिस्ट्रैक्शन भी बहुत है, बाहर चीजें भी बहुत है। तो ऐसे में एक प्रबंधन तो लगता है, जो कल मैंने आपको बताया था राइटिंग मैनेजमेंट, आज मैं बात करूंगा आपके समय प्रबंधन की, क्योंकि अभी मैं सरकार पे जाऊंगा और दूसरे मुद्दों पे जाऊंगा तो बहुत कुछ हो जाएगा। सरकारें को तो थोड़ा सा एक एग्जाम्पल बता दूं कि सरकार को पता है कि कृषि कानूनों पे क्या होने जा रहा है और वो किसे फायदा देने जा रहे हैं, अच्छी तरह से वो जानते हैं। तो आज मैं जो एक आर्टिकल पढ़ रहा था उसमें वो साफ साफ लिख रहे हैं कि ये कानून कृषि के लिए है, कृषकों के लिए नहीं, यानी कि किसानों के लिए नहीं है, किसके लिए है? एग्रीकल्चर के लिए है। ऐसी भी कोई चीज हो सकती है कि जो एग्रीकल्चर के लिए तो है लेकिन किसानों के लिए नहीं है।
बात समझ में आई ना? यानी कि कोई जो चीज है, कोई सुविधा है, वो एक तरह से हॉस्पिटल के लिए है, मरीजों के लिए नहीं। ये तो बहुत खतरनाक बात हो गई। हॉस्पिटल तो अच्छा चलेगा उससे, हॉस्पिटल का मैनेजमेंट भी अच्छा रहेगा, सब होगा, लेकिन मरीजों को कोई फायदा नहीं होगा। ठीक वैसे ही किसानों को कोई फायदा नहीं है, कृषि को फायदा है। आपने जो कृषि के विविधीकरण की बात की है, कृषि का विविधीकरण हो जाएगा, डिफरेंट टाइप के जिनसे जो है वो पैदा होने लग जाएंगी। प्राइवेट कॉर्पोरेट जब उसमें उतर आएंगे तो क्वालिटी बढ़ जाएगी। हो सकता है वो लैंड रिफॉर्म करें, भूमि सुधार करें, उसके बाद हो सकता है वो मिट्टी का सुधार करें, हो सकता है वो फर्टिलाइजर चेंज करें, हो सकता है वो टेक्नोलॉजी बदलें। तो कृषि तो ठीक हो जाएगी, उत्पादन भी हो सकता है बढ़ जाए, विविधता भी आ जाए, हो सकता है हम कृषि के रूप में आत्मनिर्भरता की तरफ भी चले जाएं, लेकिन किसानों की हालत खराब हो जाएगी। तो ये जो लड़ाई है किसानों की तरफ से, वो अपने आप को बचाने की या कृषि को बचाने की नहीं है। सरकार बोल रही है देखो कृषि अच्छी हो जाएगी, वो बोल रहे हैं हम इस पे सवाल ही नहीं कर रहे हैं, आप गलत बात कर रहे हैं, कृषि से हमको कोई लेना देना नहीं है, हम अपनी बात कर रहे हैं, हमको नुकसान होने जा रहा है। कितना अंतर है सोच में, कितना अंतर है। तो जब आप डिफरेंट आर्टिकल पढ़ते हैं तो मैं पंच लाइन जो बता रहा था कि ऐसी पंच लाइन होती है, जैसे कल मैं आपको उदाहरण दिया था आपको कल के लेक्चर में, तो आपको बताया था ना कि कोई ऐसी लाइन होनी चाहिए जो छू जाए, तो ये लाइन हो सकती है कि ये कानून जो है वो किसके लिए है, कृषि के लिए है, कृषकों के लिए नहीं है, किसानों के लिए नहीं। इसीलिए वो जद्दोजहद चल रही है। सरकार बार बार समझाने की कोशिश कर रही है कृषि का इंप्रूवमेंट हो रहा है ना, कृषि में ये चीज बढ़ जाएगी, कृषि में ये हो जाएगा हो जाएगा, वो बोल रहे हैं हमको उससे कोई लेना देना ही नहीं है, हमारी हालत खराब हो जाएगी। आप किसी मरीज को बाहर पकड़ करके, वहां पकड़ करके उसको बाहर घसीट के लाए, देखो हॉस्पिटल पे कितना अच्छा व्हाइट पेंट हो रहा है बिल्डिंग पे, हॉस्पिटल सुंदर दिखेगा ना, बोले मेरे इलाज का क्या होगा, वो जो लगाया था सिरिंज वो कब कंप्लीट होगा, उसके बारे में आप बात ही नहीं कर रहे हो। मुझे कब डिस्चार्ज करोगे उसके बारे में बात ही नहीं कर रहे हो। कल मेरे साथ नर्स ने अच्छा व्यवहार नहीं किया था उसके बारे में बात नहीं कर रहे हो। डॉक्टर ने टाइम पे नहीं देखा था उसके बारे में बात नहीं कर रहे हो। मेडिसिन मिल नहीं रही थी उसके बारे में बात नहीं कर रहे हो। ऑपरेशन सक्सेस नहीं हुआ था उसके बारे में बात नहीं कर रहे हो। वो टांके कटवाने की बात कर रहा है कि मेरे स्टिच कब कटेंगे उसके बारे में बात नहीं कर रहे हो। आप बोल रहे हो ये नई मशीन आई है, ये जांच करती है। आप बोल रहे हो बाहर पेंट कितना अच्छा हो रहा है, हॉस्पिटल में एक नया कमरा बन रहा है उधर देखो। उन चीजों से उसको क्या लेना देना, उसको उसके इलाज से और उसके सुखी होने से और उसके सफल होकर के बाहर आने से मतलब है, उसको घर जाना है ठीक होकर के।
आप निर्माण किए जा रहे हो उसका आप कहोगे नहीं उससे भविष्य में सुविधाएं मिलेंगी, उससे ये होगा, उससे वो होगा, उससे तो बिल बढ़ेगा, उससे तो पैसा उसके पास होगा जो हॉस्पिटल का मालिक है। हॉस्पिटल यदि गवर्नमेंट का है तो बात अलग है, अदरवाइज तो प्राइवेट व्यक्ति को आप अगर प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं तो प्राइवेट व्यक्ति को फायदा होने वाला है। मान लीजिए कोई प्राइवेट व्यक्ति बहुत बड़ा नर्सिंग होम बनाए, उससे आपको क्या फायदा? उससे तो हर दिन उसको एक रूम का 5,000 रुपया मिलेगा, तो उसके मालिक को मिलेगा, जो डॉक्टर है उसका मालिक है, उसको फायदा होने जा रहा है। आप तो वहां से ठीक कितने दिन में होते हैं और कितने सस्ते में होते हैं और कितने कम पैसे में होते हैं और कितने अच्छे से होते हैं, उस पर डिपेंड करता है। वही है कि who is Bharat माता, भारत माता कौन है? बोले नहीं आपको राष्ट्र के लिए काम करना है, आपको मर खप जाना है, तो राष्ट्र कौन है? वो तो अननोन है। कि लोगों के लिए राष्ट्र है, राष्ट्र के लिए लोग हैं। लोग बोलेंगे नहीं राष्ट्र बचेगा तो तुम बचोगे ना, राष्ट्र होगा तो तुम रहोगे। मान लिया जाए कोई राष्ट्र ज्यों का त्यों हो, उसकी पूरी भूमि हो, उसके सारे संसद भवन हो, ज्यों के त्यों हो, लोग सारे मर जाएं, तो क्या वो राष्ट्र रहेगा? सीमाएं सारी की सारी सुरक्षित हैं, चलिए, और लोग सारे मर गए महामारी से। तो यही चीज है कि राष्ट्र क्या है, कानून क्या है, कानून किसके लिए है। वही चीज हम आपके लिए ला रहे थे कि सरकार जो है वो जो कर रही है वो गलती नहीं कर रही है, वो अपराध कर रही है, क्योंकि उसको पता है कि इसके परिणाम क्या है। इसके परिणाम कारपोरेट के उत्थान में है, कॉर्पोरेट को फायदा होने वाला है। इसलिए हर चीज को मैंने जो आपको लेक्चर की शुरुआत की है उसके नजरिए से लिखिए। विज्ञान, विज्ञान बून और बेन की जब बात आती है, या आता है ना कि ये विज्ञान वरदान है या अभिशाप है, इसको क्या करना चाहिए, तब क्या करते हैं आप? तब यही लिखते हैं कि मंशा क्या है, उसकी इच्छा क्या है। यही चीज आप क्रिप्टो करेंसी पे जा सकते हैं कि जानबूझ करके किया गया अपराध है या अनजाने में की गई गलती है। इसलिए सोशल मीडिया पर जो चीज चल रही है, कल जो आपको पढ़ाया था फेसबुक और गूगल और वो बिग टेक्स की जो बात आती है, तो क्या ये कंपनियां जानबूझ करके हिंसा फैला रही है, घृणा फैला रही है, या अननोइंगली फैला रही है केवल अपने लाभ के लिए? वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को छूट देती है, किसी वर्ग को हिंसा फैलाने के लिए, घृणा फैलाने के लिए छूट देती है, तो ये तो अपराध है। इसी में नैतिकता का बोझ छुपा पड़ा है। फोर्थ पेपर के लिए भी आपका यही है कि आप जानबूझ के ये काम करते हैं या अज्ञानतावश करते हैं। फोर्थ पेपर के लिए तो बहुत ही बढ़िया टॉपिक हुआ है आज का, और निबंध के पेपर के लिए भी, दो पेपर के लिए तो बहुत अच्छा हो गया। तो इसको आप हर जगह लागू कर सकते हैं, फर्टिलाइजर के मामले में, पेस्टिसाइड के मामले में, पर्यावरण मानकों के मामले में। सरकार को मालूम है कि जंगल नहीं बेचे जाने चाहिए, उसके बावजूद जंगल कटने के लिए बेच रहे हैं कि ये एजेंसीज जंगल काटेंगी, यहाँ प्राइवेटाइजेशन होगा, यहाँ माइंस होगा, यहाँ ये होगा। पर्यावरण कानूनों की धज्जियां उड़ा रही हैं, सरकार को मालूम है। तो पिछली सरकारों में, नेहरू में और मोदी में, चीन के मामले में जो फर्क है, नेहरू के मामले में गलती कही जाएगी और मोदी के मामले में अपराध कहा जाएगा, क्योंकि नेहरू के पास में कोई उदाहरण नहीं था कि स्वतंत्र भारत था और एक स्वतंत्र चीन था और दोनों आपस में रिलेशन बनाने जा रहे हैं। तो नेहरू को पता नहीं था कि ये पीठ में छुरा भोंकेगा। अटल बिहारी वाजपेयी को पाकिस्तान के बारे में पता नहीं था, उसको लग रहा था कि इतने साल हो गए भारत पाकिस्तान को आजाद हुए, अब पड़ोसी, अटल बिहारी वाजपेयी का कथन था कि हम पड़ोसी नहीं बदल सकते, पड़ोसी बदल नहीं सकते, हम मित्र और शत्रु तो बदल सकते हैं, किसी से मित्रता करें शत्रुता करें ये अलग चीज है, लेकिन पड़ोसी तो पड़ोसी रहेगा। तो जब पड़ोसी जब हम बदल नहीं सकते तो उससे मित्रता से ही क्यों ना रह लें। तो उनके पास तो एग्जाम्पल था, बाद में कारगिल हुआ, लेकिन मोदी के सामने तो एक एग्जाम्पल था कि ऐसा हो चुका है, उसके बावजूद उन्होंने दोस्ती करने की कोशिश की और नजदीक जाने की कोशिश की और पाकिस्तान भी गए और सब किया, बिना सलाहकारों के सलाह लिए, बिना एक्सपर्ट के एडवाइस के। एक्सपर्ट ने कहीं पे भी सजेस्ट नहीं किया था, बट उन्हीं का मूड आया कि मुझे पाकिस्तान जा करके नवाज शरीफ के घर जाना है, शादी में जाना है, और वो चले गए। तो ये जो चीजें हैं ये गलतियों में नहीं आता। अटल बिहारी वाजपेयी की चीज गलती कही जा सकती है, लेकिन नरेंद्र मोदी जो पाकिस्तान के साथ कर रहे थे वो अपराध था, क्योंकि आपने गलती नहीं की, आपने अपराध किया है, आपको पता है। चीन के साथ जो हो रहा था वो भी एक तरह से अपराध। आप कहेंगे कोशिश तो फिर कर सकते हैं, तो ये तो उसी चीज को दोहराना, ठीक उसी चीज को दोहराना तो कोशिश नहीं है, थोड़ी डिफरेंट होनी चाहिए, कोई और तरीका होना चाहिए था। जो गलती पहले हो चुकी है और जिससे दरअसल प्रधानमंत्री एक पद नहीं है केवल, और केवल एक व्यक्ति नहीं होता, बल्कि वो परंपरा होती है, आप उसका निर्वाह करते हैं। तो किसी प्रधानमंत्री ने गलती कर रखी है, इसका मतलब ठीक आप भी पहले वही दोहरा के देखेंगे तो इसका मतलब है कि आपकी जो स्मरण शक्ति है वो डिफरेंट है, इसका मतलब आप प्रधानमंत्री नहीं हैं।
उसमें अगर अपनापन होता तो आपके इस हाथ पे यदि अगरबत्ती कभी चिपक जाए तो जलन होती है, क्योंकि अगरबत्ती लग गई है आपको, जली हुई अगरबत्ती यहाँ लग जाती है तो जलन होती है। तो आप फिर इस हाथ से ट्राई करें कि इससे नहीं होगा, तो ये मूर्खता होगी। ये वही हाथ है, प्रधानमंत्री ये हो चाहे अगला हो, वही प्रधानमंत्री पद है और वही व्यक्ति, एक तरह से व्यक्ति बदल गया है लेकिन परंपरा वही है। आप उस ट्रेडिशन का निर्वाह कर रहे हैं, इसलिए आप ऐसी चीज नहीं कर सकते। और जब आप कृषि प्रधान देश में जी रहे हैं, कृषि प्रधान देश का संचालन कर रहे हैं, तो फिर क्या कृषि की उन्नति नहीं करनी चाहिए? उन्नति हमेशा करनी चाहिए, लेकिन वही सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को मार करके अंडे निकाल करके प्रगति नहीं की जा सकती। प्रगति करते समय में आपको सोचना पड़ेगा। प्रगति करने के कुछ मानदंड होते हैं। प्रगति कोई ऐसे व्यक्ति ऐसा करे कि ऐसी दौड़ में हिस्सा ले कि गोल्ड मेडल तो मिलने वाला है, लेकिन अगर टारगेट पर पहुंचा जाएगा तो उसकी मृत्यु हो जाएगी। यानी जैसे ही वो गोल्ड मेडल का हकदार होगा उसकी मृत्यु हो जाएगी, तो ऐसा गोल्ड मेडल कोई मायने नहीं रखता। जिंदा रहना जरूरी है। अपने शरीर को सुरक्षित रखते हुए गोल्ड मेडल प्राप्त करना है, किसानों को सुरक्षित रखते हुए कृषि उत्पादन को बढ़ाना है, पर्यावरण को सुरक्षित रखते हुए विकास करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, समावेशी विकास, इंक्लूसिव ग्रोथ। गरीबों का ध्यान रखते हुए अमीरों को सपोर्ट करना है। अमीरों को सपोर्ट करते समय में ऐसा नहीं होना चाहिए कि गरीब और ज्यादा गरीब हो जाए। अनइक्वलिटी बढ़ने वाली है पेंडेमिक के बाद में, आपको पता है असमानता भयंकर तौर पे बढ़ने वाली है। क्यों बढ़ने वाली है? मोदी जी के आने के बाद में कॉर्पोरेट की हर साल दुगनी हो जाती है इनकम। सितंबर 2019 में 1,40,000 करोड़ कॉर्पोरेट का ऋण माफ किया गया। क्या सोच के किया होगा? 1,40,000 करोड़ ऋण माफ किया गया कॉर्पोरेट्स का, पूंजीपतियों का। क्या सोच के किया होगा? यही सोच के किया होगा कि ये लोग देश के विकास में ज्यादा से ज्यादा कंट्रीब्यूशन करेंगे।
किसानों को सपोर्ट करेंगे, मजदूरों को सपोर्ट करेंगे, रोजगार बढ़ाएंगे, नए नए प्रोजेक्ट लेके आएंगे, नई इंडस्ट्रीज लगाएंगे, उससे देश के आम आदमी को फायदा होगा। यही सोच के किया होगा ना। क्यों सपोर्ट करते हैं कॉर्पोरेट को, उनके ऋणों को क्यों माफ करते हैं, उनको इतनी सब्सिडी क्यों देते हैं, उनको छूट क्यों देते हैं, उनको पानी फ्री क्यों देते हैं, उनको जमीन फ्री क्यों देते हैं, उनसे बैंक से लोन क्यों देते हैं, सारे एनवायरमेंट क्लियरेंस एक विंडो पे, सिंगल विंडो पे क्यों दिलवाते हैं, SEZ क्यों बनाए जाते हैं, ब्यूरोक्रेसी को उसमें क्यों लगाया जाता है, इनकम टैक्स में छूट क्यों दी जाती है, कॉर्पोरेट टैक्स में छूट क्यों दी जाती है, जीएसटी में छूट क्यों होती है, सब तरह की छूटें, सब तरह की सुविधाएं क्यों दी जाती हैं? क्या हुआ पेंडेमिक में जब दुनिया सिकुड़ रही है या रोजगार सिकुड़ रहे हैं, कमाई सिकुड़ रही है, लोग गरीब हो रहे हैं, गरीबी की तरफ भाग रहे हैं, गरीब बनते जा रहे हैं लोग, ऐसे समय में कॉर्पोरेट का पैसा दुगना हो रहा है। यानी पिछले साल जितनी कमाई हुई थी उससे दुगनी कमाई उनकी इस पेंडेमिक में हुई है। तो ऐसा कैसे हो गया? जब सबकी कमाई कम हो रही है तब उनकी कमाई डबल क्यों हो रही है? और फिर सारी तैयारियां उन्हीं के लिए क्यों हैं कि उन्हीं को सपोर्ट किया जाएगा? चाहे वो कानून कृषि के कानून हो उन्हीं के फेवर में है, लेबर कानून हो कि अब 8 घंटा नहीं लेबर 12 घंटे काम करेंगे, ये किसके फेवर में गया? उन्हीं के लिए इसमें गया। और लेबर को यदि कोई दिक्कत है तो हड़ताल नहीं कर पाएगा। तो आपने देखा कैसे हालात हुए, उदाहरण है ना आपके सामने। फिर हिंसा होने लगी क्योंकि हड़ताल करने की ताकत आपने छीन ली। 1990 से पहले जो राजपथ था वहां टेंट लगते थे और लोग प्रदर्शन करते थे, राजपथ पर प्रदर्शन करते थे, जो इंडिया गेट के सामने से राष्ट्रपति भवन तक जो जाता है वो राजपथ कहलाता है। वहां दोनों तरफ टेंट लग जाते थे और देश भर से लोग आकर के प्रदर्शन कर, साल भर वहां किसी न किसी प्रकार का टेंट लगा रहता था, माइक चलता रहता था। ये 2012 1990 आते आते उसको बदल करके जंतर मंतर कर दिया कि अब जो प्रदर्शन होंगे वो केवल जंतर मंतर पे होंगे, या फिर रामलीला मैदान जैसी जगह थी जहां अन्ना ने प्रदर्शन किया था या जहां पर रामदेव ने प्रदर्शन किया था।
अब इन दोनों जगहों पर प्रदर्शन की इजाजत नहीं थी, ये लोग वहीं जाना चाहते थे लेकिन वहां जाने की इजाजत नहीं थी, तो बॉर्डर पे रोक दिया गया, तो वहीं प्रदर्शन शुरू हो गया। तो क्या प्रदर्शन ऐसी जगहों पर होना चाहिए जहां कोई ना देखे, कोई प्रभाव ना पड़े, या प्रदर्शन ऐसी जगहों पे होने चाहिए जो पब्लिक प्लेसेस हैं? कितना बदलाव आया है। शाहीन बाग वाला प्रकरण आपने देखा, रास्ता रोक करके वो लोग कर रहे थे, लेकिन शाहीन बाग या CAA NRC के पूरे प्रकरण में आपने देखा जितना भी विरोध प्रदर्शन हुआ उसमें से किसी से सरकार ने जाकर के बात की या उन्होंने किसी को इनवाइट किया कि आप अपना प्रतिनिधि यहाँ भेजें और हम आपसे बात करेंगे, ऐसा कुछ हुआ था? नहीं हुआ था। अंततः हिंसा हुई, गोलीबारी हुई, लोग मरे और फिर कोविड आ गया और बंद हो गया। कर्फ्यू लगा दिया गया था और उसके बाद बंद हो गया था। फिर कोविड आ गया तो कर्फ्यू अपने आप हो गया। लेकिन किसानों से तो बात की जा रही है, किसानों को तो बुलाया भी जा रहा है और उनके पास भी जा रहे हैं। क्या कारण है? अंतर समझने की कोशिश कीजिए। आज मैं कुछ आर्टिकल में आपको इनकी बातें बताऊंगा। किसान जो है वो पूरे भारत में है और ये केवल सिखों का मामला नहीं है, ये केवल एमएसपी का मामला भी नहीं है। किसान हर वर्ग का है और बीजेपी का वोटर भी है। यहां तक कि उसके सहयोगी दल अकाली दल ने इस्तीफा दिया था और अपने आप को अलग किया गठबंधन से। और किसान बहुत संवेदनशील मुद्दा भी है। CAA NRC भी संवेदनशील था लेकिन वो लिमिटेड थे और उससे ऐसा लग रहा था केवल ये मुसलमानों का मामला और उसको मुसलमानों का मामला बना भी दिया गया तो हिंदुओं ने अपने आप अलग कर लिया। लेकिन जैसे ही इसको बनाया गया कि ये खालिस्तानी आतंकवादी हैं और ये केवल सिख हैं, तो देश के अन्य हिस्सों में भी बहुत सारे हिंदू जो किसान हैं, जो बीजेपी के वोटर हैं और वो राम मंदिर के समर्थक भी हैं और बीजेपी के CAA NRC में भी शायद समर्थन में थे, वो लोग भी अभी प्रदर्शन में भाग ले रहे हैं। तो सरकार को झुकना पड़ा। लेकिन सरकार उस तरह से झुक रही है क्या? नहीं झुक रही। उस तरह से झुकती हुई भी दिखाई नहीं दे रही। क्यों? क्योंकि उसकी इमेज खराब होती है, क्योंकि वो न झुकने वाली सरकार है। अगर झुक जाती है तो इमेज खराब होती है कि देखो ये सरकार झुक गई। तो जो नहीं झुकने की वजह से नरेंद्र मोदी झुकते नहीं है, अभी की बीजेपी झुकती नहीं है, इस वजह से जो बीजेपी के फैन है, ऐसे करोड़ों लोग रातों रात जो है झुकने के साथ ही शायद अंदर ही अंदर बीजेपी को मानना बंद कर सकते हैं या नरेंद्र मोदी की छवि को नुकसान हो सकता है।
तो ये छवि की लड़ाई बना दी गई है और हितों की लड़ाई जो है वो नहीं रही है। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ पर्सनालिटी या कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इमेज। किसानों की कोई इमेज है क्या? जैसे किसी स्कूल के प्रिंसिपल या कॉलेज के प्रिंसिपल और लड़कों का विद्रोह, तो लड़कों की तो कोई इमेज नहीं होती, देखा जाए तो वो तो लड़के होते हैं, कॉलेज के विद्यार्थी होते हैं, बच्चे होते हैं, लड़के लड़कियां होते हैं, वो तो आंदोलन कर रहे हैं मान लीजिए, तो उनकी क्या इमेज खराब होगी? इमेज तो इंस्टीट्यूशन की खराब होती है या फिर उसके जो संचालक होते हैं या डायरेक्टर होते हैं उनकी खराब होती है, क्योंकि वो तो हुड़दंग है। इसलिए ख्याल किसको रखना पड़ता है, उसको रखना पड़ता है। फिर स्कूल है किसके लिए, उसके लिए तो उनकी मांगे मान ली जाए। तो किसानों को माइनस करके आप राष्ट्र का संचालन कैसे करेंगे? तो मैंने आपको बताया था बुढ़िया को सड़क पार कराने जैसा, बुढ़िया को जाना नहीं था उधर, आप उसी को जबरदस्ती उसको सड़क पार करवाना, उसका घर इधर ही है। पर चूंकि आज आपको कोई ना कोई परोपकार करना है आज के दिन, तो आपको सूझी है कि हमको परोपकार करना ही है, हमको आपको उपकार करना है आपके ऊपर, आप समझ नहीं रहे हो, हम आपको उधर छोड़ाएंगे आज। बोले नहीं मुझे दिक्कत आएगी उधर से इधर आने में, मेरा घर इधर ही पड़ता है, मैं क्यों सड़क पार करने जाऊं? नहीं मुझे किसी ने कहा है कि सड़क पार करानी चाहिए, किसी आदमी को जो समर्थ नहीं है उसका हाथ पकड़ करके उधर ले जाना बहुत जरूरी है, इसलिए मैंने आपको चुना है, मैं ले जाऊंगा। <laughs> तो जो जरूरतमंद नहीं है उसकी आप मदद कर रहे हो। सरकार कह रही है कि हम मदद कर रहे हैं और इतना अच्छा कानून बना रहे हैं, इनको समझ में नहीं आ रही है, तो लेकिन जिनको जरूरत नहीं है उसके लिए भी आप बना रहे हो, वो तो मना कर रहे हैं कि हमको नहीं चाहिए। बहुत सारे मिसकंसेप्शन है आज हम लोग निकालेंगे एमएसपी के मामले में, जो बहुत गलत तरीके से प्रचारित किए गए। केवल पंजाब के किसानों को एमएसपी मिलता है, ऐसा नहीं है। मध्य प्रदेश में 33% किसान, यानी टोटल जो गेहूं है तो जो खरीदा जाता है वीट, वो 20% के लगभग पंजाब में होता है। मध्य प्रदेश से 33% गेहूं एमएसपी पे खरीदा जाता है। मध्य प्रदेश नंबर 1 है पूरे भारत में एमएसपी के मामले में। चावल के मामले में छत्तीसगढ़ और उड़ीसा सबसे ऊपर है। तो जो पंजाब और हरियाणा को बताया जा रहा है कि ये पूरा का पूरा यहीं पे सब कुछ है, अमीर किसानों की जो बात की जा रही, केवल अमीर किसानों को लाभ मिलता है, छोटे मार्जिनल और जो छोटे फार्मर्स हैं 2 हेक्टेयर से कम वाले, 2 हेक्टेयर से कम वाले मार्जिनल फार्मर्स होते हैं, सीमांत किसान होते हैं, लघु किसान होते हैं। 2 हेक्टेयर से 10 हेक्टेयर के बीच वाले मध्यम किस्म के होते हैं और बड़े किसान 10 हेक्टेयर से ऊपर कहे जाते हैं। उन सभी किसानों को लाभ होता है, बोले बड़े किसानों को, जबकि सबसे ज्यादा मध्यम और सीमांत किसानों को फायदा हो रहा है, छोटे किसानों को फायदा हो रहा है एमएसपी में। ये रिकॉर्ड है, ये रिकॉर्ड पे है, सरकार के रिकॉर्ड में है। तो एमएसपी के बंद होने से या मंडीज के बंद होने से छोटे किसानों को नुकसान ज्यादा है बल्कि, और ये मान लिया जाता है कि नहीं इससे कंपटीशन बढ़ेगा, तो तीन भ्रांतियां समाप्त होती है एमएसपी के मामले में। जो तीन भ्रांतियां फैली हुई हैं और सरकार ने इसका कोई प्रचार नहीं किया, शिक्षित करने की कोशिश नहीं की। पूरे देश में कृषि कानूनों की आड़ में जो बताया जा रहा है वो गलत भ्रांतियां बताई जा रही है, पत्रकार गलत बता रहे हैं, टीवी पे गलत प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है सरकार के द्वारा, जबकि असलियत कुछ और है। एमएसपी वो सबसे बॉटम फ्लोर है, जितना दाम तो किसी को भी मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जिन जिन क्षेत्रों में एमएसपी लागू है वहां पे जो मंडी एपीएमसी के बाहर जो कोई भी बेचता है, मान लीजिए एमएसपी जो है वो 1800 है और बाहर जब वो बेचने जाता है तो वीट पर 6% कम मिलता है और राइस पर 20% कम मिलता है। जहां लागू है वहां पर भी, जहां एपीएमसी है, जहां पर एमएसपी चल रहा है, उन राज्यों में भी अगर बाहर किसी व्यापारी को बेचा जाता है तो 20% कम पे राइस बेचा जाता है और 6% कम पे वीट सेल किया जाता है। इसका मतलब ये है कि आप कह रहे हैं कि एमएसपी हटा देंगे तो कंपटीशन बढ़ेगा। एमएसपी के होते हुए जब ये हालात हैं तो एमएसपी हटा देने से हालात कैसे सुधर जाएंगे? एमएसपी के होते हुए वीट 6% कम पे बेचना पड़ रहा है और राइस को 20% कम पे बेचना पड़ रहा है, तो एमएसपी के हटा देने से कंपटीशन कैसे बढ़ जाएगा? और फसलों का विविधीकरण तो वैसे भी हो चुका है एमएसपी के रहते हुए भी। तो ये जो सारी भ्रांतियां जो कृषि कानूनों के आड़ में फैलाई गई है ना, वो सारी की सारी भ्रांतियां एक तरह से बेवकूफ बनाने के लिए।
तो ये पोल पट्टी तो खुल गई। सरकार को लगता था इतनी आसानी से नहीं खुलेगी, काफी रिसर्च हो गई। सबसे बड़ी बात तो ये हुई कि कृषि मंत्री को जान गए लोग भारत में। पहले किसी को पता ही नहीं था कि कोई एग्रीकल्चर मिनिस्टर भी होता है। अब भारत में कृषि मंत्री है, सब लोगों को पता है। तो ये बहुत बहुत उथला ज्ञान है सरकार का, जिसके सहारे उन्होंने इतने कठोर निर्णय लिए। और ये स्वतंत्रता संघर्ष की याद दिलाता है। तब भी पंजाब बहुत आगे था, जलियांवाला बाग से लेकर के तमाम चीजें। जलियांवाला बाग जैसा हत्याकांड और वैसा नरसंहार आपको पूरे भारत में कहीं देखने को नहीं मिलेगा। कामागाटा मारू वाला नरसंहार आपको और 1914 के 11 के आसपास जो आप उधर जब देखोगे लाला हरदयाल और वो वाला, वो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। तो वो सब चीजें जो है फिर से सिखों को की याद दिलाती है, पंजाब की याद दिलाती है, स्वतंत्रता संघर्ष की याद दिलाती है, और वही माहौल देखने को मिलता है। और केवल गुस्सा उनको क्यों आता है? क्योंकि वो तो शुरू से ही आता है उनको, उनके दसों गुरुओं ने यही सिखाया है, खास करके गुरु गोविंद सिंह ने। तो ये चीज जो है मुझे लगता है कि आप लोग समझे होंगे। यहाँ सरकार जो है, अब सरकार ने गलती नहीं की है, अपराध किया। तो अपराध की सजा होती है, गलती में माफ किया जा सकता है, लेकिन अपराध में सजा मिलती है। तो सजा मिल चुकी है, उनका घटक दल टूट गया, अकाली दल चला गया और इमेज खराब हुई है। इमेज बनाने में बहुत समय लगता है, बिगड़ने में टाइम नहीं लगता। इमेज चली गई है। एक अथॉरिटेरियन जो एक ऐसी इमेज बनी थी ना कि हम जो कहते हैं वो हो जाता है, तो आज वो मानने को तैयार नहीं है। उनने हुक्म मानने से मना कर दिया, बोले आप हुक्म देने वाले होते कौन हो, आप हैं कौन? तो अथॉरिटी को चोट पहुंची है, अथॉरिटी थोड़ी सी ढीली हुई है, हालत खराब हुई है। बाकी CAA NRC के टाइम चैलेंज मिला था, JNU से चैलेंज मिला था, जामिया मिलिया से मिला था, आपको पता है सब तोड़ दिए गए, फोड़ दिए गए, पुलिस भेज दी गई, आर्मी लगा दी जाती, कुछ भी हो जाता, पैरामिलिट्री लगा देते, कुछ भी हो जाता, कर्फ्यू लगा देते हैं। लेकिन इस मामले में नहीं हो पा रहा, क्योंकि मामला बिल्कुल दूसरा है, दूसरी चीज है। और यहाँ मन में चोर भी है, यहाँ वेलफेयर का कोई भाव नहीं है, यहाँ सीधा सीधा कॉर्पोरेट को मदद करना है, उनके लिए रास्ता बनाना है, उनके लिए मजदूरों के अधिकारों को हनन करके और इस कृषि कानूनों में भी आपने देखा है कि वो कोर्ट में नहीं जा पाएंगे, एसडीएम कोर्ट में जाएंगे। लेबर लॉ में भी वो उनके लिए अलग वो होगा सुविधाएं, वो कोर्ट में नहीं जा सकते, हड़ताल भी नहीं कर सकते। यानी कि कॉर्पोरेट कितना भी शोषण करे मजदूरों का, वो आंदोलन भी नहीं कर सकते, हड़ताल भी नहीं कर सकते। ऐसे कानून बनाए सरकार ने, ये बहुत खतरनाक है। बहुत सारे लोग तैयार नहीं है, बहुत सारे लोग इस फेवर में नहीं है, लेकिन बस ये है कि अज्ञानता का भाव है, ज्ञान नहीं है। और जिन लोगों को ज्ञान है वो भी सोने का नाटक कर रहे हैं। उनको मालूम है चोर घुसा है और चोरी कर रहा है, लेकिन फिर भी एक दूसरे को कह रहे हैं नहीं बिल्ली होगी, खटपट हो रही है, बस ऐसी आवाज आ रही है। चोर थोड़ी होता है, चोर दिख भी गया लेकिन वो नहीं है, चोर जैसा दिख रहा है लेकिन लगता कोई जानवर है। खड़ा सो जाओ चुपचाप, सोने में ही भलाई है, चुपचाप सो जाओ। तो राष्ट्र के नागरिकों के हालात ऐसे ही हैं। चोर घुस आया है, चोरी कर रहा है, चोरी हो रही है, होते हुए दिख रही है, आवाज सुन रहे हैं, सामान ले जाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन एक दूसरे को सुला रहे हैं। और जो चौकीदार है जिसको जागते रहो बोलना चाहिए, मीडिया वगैरह वो सब चिल्ला रहे हैं कि नहीं सो जाओ, सब ठीक है, जागते रहो नहीं बल्कि सो जाओ, कोई नहीं है, तुम लोग जो वहां देख रहे हो वो सब गलत है, वैसा कुछ नहीं हो रहा है। हाथरस वाले में आपने देखा था, एकदम झूठ, सफेद झूठ, अपराध पे अपराध, गलती पे गलती, पर्दे पे पर्दा, और उसके बाद फिर 100% लिपा पोती, और उसके बाद फिर सच सामने आया तो चुप, कोई बोलने को तैयार नहीं कि वो गलत था। आपने 10 दिन तक चलाया था गलत नैरेटिव, 10 दिन तक गलत खबर चलाई थी, जरा एक दिन एक घंटा वो चला दो जो सही है। नहीं होता। किसी शरीफ आदमी को फंसाया जाता है ना, उसके यहाँ छापा डलता है, कुछ करता है और सही आदमी होता है तो उसकी बदनामी बहुत भयंकर की जाती है। अखबार में पूरा फ्रंट पेज पे उसकी फोटो वोटो ये वो, उसके सबके घर वालों के बयान, कौन क्या कह रहा है, उस समय उसकी पत्नी कितना रो रही थी, उसके बच्चों के हालात क्या थे, वो भी दिखाया जाता है और सब चटकारे ले लेके पढ़ते हैं। और जिस दिन उसका बरी होने का कोर्ट से आता है कि नहीं उसकी कोई गलती नहीं थी और उसके ऊपर गलत तरीके से आरोप लगाया गया था, एक छोटी सी कहीं कोने में एक छोटी सी न्यूज होती है, या वो भी नहीं होती, कई बार छोटी सी न्यूज होती है, तो उसका तो पूरा चरित्र हनन कर दिया गया, उसको तो पूरा विलेन बना दिया गया, उसका तो पूरा मजा ले लिया गया, खत्म कर दिया गया उसको। उसमें से अगर उसने उसी दिन सुसाइड कर लिया तो, उसी दिन उसको ब्रेन हेमरेज हो गया तो, इन सबको सुन करके अच्छे आदमी को तो हार्ट अटैक भी आ सकता है, फिर वो तो गया व्यक्ति। तो आपने तो अपना काम कर दिया, आपकी कोई अकाउंटेबिलिटी है मीडिया की? नहीं है।
तो मीडिया जब काम करता है तो इसी प्रकार का करता है। तो नितांत घटिया मीडिया है हमारा, चोर और उचक्कों की भरमार है, बिना पढ़े लिखे लोगों का भी है, कम पढ़े लिखे लोग हैं, मामूली डिग्री विग्री छोटा मोटा डिप्लोमा डिप्लोमा करके सब लगे हुए हैं, पढ़े लिखे लोग नहीं है, समझदार नहीं है, संवेदनशील तो कतई नहीं है, और जिम्मेदार तो 1% भी नहीं है। जबकि हम सूत्र बताते हैं चारों, समझदारी, ईमानदारी, जिम्मेदारी और बहादुरी। बहादुरी हो तो आप मुकाबला कर सकते हो, सरकार के खिलाफ भी बोल सकते हो, लेकिन बहादुरी नहीं है तो आप मिमियाते रहोगे, गुलामगिरी करोगे। समझदारी नहीं है तो गलत चीजों को भी प्रमोट कर जाओगे। ईमानदारी नहीं है तो चोर हो, बिक जाओगे, पैसा लेकर के खबरें छापोगे, खबरें लिखोगे, खबरें बोलोगे। जिम्मेदारी कतई है नहीं, ईमानदारी कतई है नहीं, समझदारी है नहीं, बहादुरी दिखा नहीं सकते। सो कायर, इन सब का उल्टा है। समझदार के बजाय मूर्ख मीडिया, ईमानदार के बजाय चोर मीडिया, जिम्मेदारी के बजाय गैर जिम्मेदार मीडिया और बहादुरी के बजाय कायर मीडिया। तो मीडिया का पूरा उल्लेख जो है आप कर सकते हैं, यही है। और उसी में हम जी रहे हैं। तो जो स्वयं गैर जिम्मेदार है, स्वयं कायर है, स्वयं चोर है और स्वयं मूर्ख है, उसको जिम्मेदारी दी गई है कि आप जनजागरण करो और जनता को अवेयर करो और उसका ज्ञानवर्धन करो। क्या ज्ञानवर्धन करेंगे जनता का? क्या ज्ञान बढ़ाने वाले हैं, क्या ताकत देने वाले हैं, और क्या जनता में बहादुरी जगाएंगे, और क्या वो सिस्टम के खिलाफ खड़ा होना सिखाएंगे। जहाँ चोरी हो रही है, भ्रष्टाचार हो रहा है, अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, उसके खिलाफ खड़ा होना सिखा सकते हैं वो लोग? वो नहीं सिखा सकते। तो हम इसी समाज में जी रहे हैं और हम इस समाज का हिस्सा हैं। तो यहाँ हमको बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिलती है कि ऐसे समय में हम ब्यूरोक्रेसी में जाने वाले हैं, तो बहुत चालाकी से आपको उत्तर लिखना पड़ेंगे, नहीं तो आप जो है, हालांकि इतनी समझ नहीं है कॉपी चेक करने वालों में और उसमें कि वो आपको छांट लें। सरकार में भी इतनी अकल नहीं है कि वो इस प्रकार के कॉपी चेक करने वाले लगा लें कि वो छांट दें उनके लिए कि उनको फेवर भविष्य में कौन कौन करेगा, उस प्रकार के ब्यूरोक्रेट आप निकाल के लाओ। इसलिए इसकी ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। न तो इतनी अकल सरकार में है, न इतनी अकल कॉपी चेक करने वालों में।
इसलिए आप अच्छे से अपने उत्तर लिखिए, फोर्थ पेपर के हिसाब से अच्छा निबंध लिखिए, बिंदास लिखिए, जो मैं बोल रहा हूं उसी अंदाज में लिखिए, जबरदस्त लिखिए, जबरदस्त मार्क्स आएंगे। पंच लाइन अच्छी होनी चाहिए, इमोशनल टच होना चाहिए। कल आपको बताया था क्या क्या फैक्चुअल पार्ट होना चाहिए, कंसेप्चुअल पार्ट होना चाहिए, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, जैसे मैंने आज बताया। इसमें कतई कोई मतभिन्नता नहीं है, इसमें कतई डायलेमा नहीं है, इसमें कतई छूट नहीं दी हमने। और कतई मैं बात करते समय में किसी को बहुत ज्यादा छूट दे रहा हूं या बातचीत में किसी को प्रमोट कर रहा हूं या किसी को वो कर रहा हूं, कुछ नहीं। कंसेप्ट एकदम क्लियर है, क्या गलती है वो साफ गलती है, जो गलत है वो गलत है, जो ठीक है वो ठीक है। तो ठीक को ठीक कहना सीखें, गलत को गलत कहना सीखें, लिख सकते हैं। खास करके फोर्थ पेपर तो डिमांड भी करता है। आज जो मैंने बात की वो फोर्थ पेपर को लेकर के ज्यादा है, बहुत कम बात होती है ना उससे, हालांकि मैं तो करता रहता हूँ, लेकिन फिर भी बहुत कम बात होती है। तो आप लोग कर सकते हैं। स्वयं की गलतियों से लेकर के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की क्या क्या गलतियां हुई वो आप समझ सकते हैं। हमने आपको बताया था लॉकडाउन जो है या तो आपको बहुत पहले लगा देना था, मार्च में आप जागे, जनवरी फरवरी में आपको सबसे पहले फ्लाइट बंद करनी थी, जब लोग वुहान से आ रहे थे, चीन से आ रहे थे, जब वायरस के आपके यहाँ केसेस नहीं थे। अभी फिर गलती की है, म्यूटेंट वायरस आया हुआ है ब्रिटेन में, पूरी दुनिया के कई देशों ने फ्लाइट बंद कर दी है, भारत ने अभी कुछ नहीं किया। भारत में अभी भी अबाध लोग आ सकते हैं, जबकि एक सप्ताह हो गया है कई देशों ने बंद किया हुआ। फिर गलती कर रहे हैं। फिर आज मैं बता रहा हूं, आज फिर रिकॉर्ड पे है, आज फिर नोट डेट कर लीजिए, डेट आज फिर नोट करिए, फिर गलती हो रही है। सरकार बोल रही है वायरस से डरने की जरूरत नहीं, वो हल्का फुल्का है, फैलता जरूर ज्यादा है लेकिन असर ज्यादा नहीं करता। अरे भाई 3 दिन भी बुखार आएगा तो 3 दिन की प्रोडक्टिविटी तो चली गई। आप क्यों मानते हो कि फेफड़ों तक पहुंच करके जब तक वो फेफड़े सड़ा नहीं देगा तब तक आप उसको कोविड नहीं मानोगे? सामान्य बुखार भी आएगा, हाथ पैर दर्द करेगा, किसी का सर दर्द करेगा और वो काम करने लायक नहीं रहेगा 3-4 दिन, तो प्रॉब्लम तो है ना। प्रॉब्लम को प्रॉब्लम क्यों नहीं मानते? वही चोर घुस आया और आप खटपट को बिल्ली की खटपट बताते रहते, यही तो गड़बड़ है। उसको फ्लाइट बंद करने से दिक्कत क्या है? बल्कि हम तो बुला रहे हैं, 26 जनवरी को खुद प्रधानमंत्री आ रहे हैं। आपको लगता है ब्रिटेन से अकेला प्रधानमंत्री आएगा, हमारा मुख्य अतिथि, साथ में टीम नहीं आएगी? कभी प्रधानमंत्री राष्ट्रपति अकेले आते हैं क्या? फिर म्यूटेंट वायरस तो आ ही जाएगा। इस बार तो म्यूटेंट वायरस ही जो है हमारा चीफ गेस्ट है।
वायरस में जो म्यूटेंट आया है ना, चेंज, उत्परिवर्तन आया है, आप यही करने की चीज है, बाकी तो कुछ कर नहीं सकते ना। एक बार वायरस आ गया और फैल गया तो फिर तो वैक्सीन के पर, फिर तो आप कहोगे सब तो अब वैक्सीन जब आएगी देखा जाएगा, अभी ढिलाई नहीं जब तक दवाई नहीं, और वो सब ऐसी बातें करोगे, फिर बाद में तो कुछ है ही नहीं। तो फिर ये तो कर ही सकते हो, यही तो उस दिन करना था, यही चीज दिसंबर में करनी थी, यही चीज वो वुहान में ताइवान ने कर लिया था, नवंबर में ही कर लिया उसने। उसको मालूम था कि वहां कुछ न कुछ गड़बड़ है, वहां लोग बीमार हो रहे हैं और मेरे यहाँ से फ्लाइट जाती है, उसने सब बंद कर दिया। उसके यहाँ केवल 1000 केस है, हमारे यहाँ 1 करोड़ केस है, हम 1 करोड़ क्रॉस कर गए, वो ताइवान में 1000 ही, जबकि उसकी पॉपुलेशन 2.5 करोड़ है। 2.5 करोड़ में केवल 1 करोड़ 1000 केस है उसके पास, और हम 130 करोड़ में 1 करोड़ केस लिए बैठे हैं। तो कंपेयर कर लीजिए जनसंख्या के हिसाब से, अनुपात के हिसाब से, 2.5 करोड़ में से 1000 और 130 करोड़ में से 1 करोड़। उसने तो 1 लाख केस भी नहीं होने दिए, 1000 ही होने दिए। क्यों? क्योंकि उसने बंद कर दिया, सब सील कर दिया। आप कहोगे नहीं ऐसे कैसे सील कर सकते हैं, फिर इकोनॉमी, अरे इतने सारे देशों ने सील किया हुआ, ये फिर गलती कर रहे हैं, ये अपराध हो जाएगा। अब अपराध हो जाएगा, पहले तो फिर भी चलो गलती मान लेंगे पिछला था, लेकिन ट्रंप का आयोजन जो हुआ था मोटेरा में, वो नमस्ते ट्रंप, उसको गलती नहीं मानेंगे, वो अपराध ही है, क्योंकि तब तक तो काफी कुछ क्लियर हो गया था और अमेरिका में तो फैल गया था, तब नमस्ते ट्रंप किया था, अब नमस्ते जॉनसन है, ये फिर हो रहा है। तो ये बेवकूफियां नहीं है, ये गलतियां नहीं है, ये क्राइम है। भारत की भोली भाली जनता के खिलाफ, भोले भाले नागरिकों के खिलाफ किया गया अपराध है, और ये चुने हुए नेता कर रहे हैं, उनके डिसीजन कर रहे हैं, बहुत खतरनाक चीज है। पर एक्सपर्ट तो बोल रहे हैं कि ये सब करो, आप बंद करो उसकी फ्लाइट्स को, पूरी दुनिया बंद कर रही है, कम से कम 40 देशों ने बंद कर दिया है वहां से फ्लाइट, आप क्यों नहीं कर देते? आपको क्या मोह है? कौन ऐसा आने जाने वाला है ब्रिटेन? जो चला गया वो वहीं रहे, जिसको लाना है उसको तो ला नहीं रहे, वो तो बैठा हुआ है, है ना, दो दो है ना वहां पे, जिनको लाना जरूरी है यहाँ पे उनको लाओ ना, लाना है तो। जॉनसन का क्या करना है?
तो ये चीजें हैं इतने सारे। तो मैंने साथ साथ करंट अफेयर्स पे भी आपका ध्यान आकर्षित किया, अभी के मुद्दों पे भी, और बेबाक टिप्पणी है, थोड़ा सा आप उसको अपनी लेखनी में कैसे लेना है, आंसर राइटिंग में कैसे लेना है। कुल मिला के गलतियां नहीं करनी है और अपराध भी नहीं, अपराध तो कतई करना ही नहीं है और गलतियां होने नहीं देनी है, तो सावधानी रखनी है। सावधानीवश जब आप चीजों का ध्यान रखते हैं तो फिर चीजें उतनी नहीं होती, सावधानी रखते हैं तो फिर नहीं होती। जब आप धीमे चलते हैं तो एक्सीडेंट होने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। जब आप शराब नहीं पीते तो एक्सीडेंट होने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। जब अपने समय पे आप गाड़ी की सर्विसिंग करा लेते हैं, ब्रेक ठीक करवा लेते हैं, तो एक्सीडेंट होने की संभावनाएं कम हो जाती है। रात में चल रहे हैं, लाइट ठीक नहीं है, लाइट ठीक हो जाती है तो बहुत कम हो जाती है संभावना। आप कहेंगे नहीं लाइट ठीक करानी तो थी लेकिन करा नहीं पाए, इस वजह से रात को एक्सीडेंट हो गया, तो ये गलत चीज है, ठीक करा लेनी थी आपको। बोले नहीं पहले भी मैं एक दो बार लाइट खराब थी लेकिन चला गया था। कई लोग एक्सीडेंट होने के बाद ये बोलते हैं पहले भी मेरे पास लाइट खराब थी, वो बच गए थे आप, वो कोइंसिडेंस था, वो बच गए थे, उसके लिए धन्यवाद दीजिए भगवान को। तो ऐसे ही कई बच्चे प्रीलिम्स पास हो जाते हैं, मेंस निकाल लेते हैं, फिर दोबारा नहीं। कई लोगों को हमने देखा IPS तक पहुंच गए, फिर बाद में प्रीलिम्स भी नहीं निकला, ऐसे लोग भी हैं। समय बदल जाता है, तरीका बदल जाता है, पेपर का स्टाइल बदल जाता है, करंट अफेयर्स बदल जाता है। ऐसा जरूरी नहीं कि आपने एक बार निकाल लिया तो हर बार निकाल लेंगे, हो सकता है उसके बाद आप निकाल ही ना पाए। फिर ये कैसी पढ़ाई थी, ये वैसे ही संयोग वाली पढ़ाई थी, संयोगवश निकल गया था आपका। बाकी मेहनत जब करोगे आप, उच्च स्तरीय मेहनत करोगे तो फिर एक ही बार में सब निकल जाएगा, प्रीलिम्स भी, मेंस भी और इंटरव्यू भी। तो चलिए आज की बात यहीं समाप्त करते हैं, आगे।